तो हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे इंडियन सिनेमा की तीन बड़ी फिल्मों के बारे में, जिसमें शाहरुख खान की फिल्म जवान, सनी देओल की फिल्म गदर टू और प्रभास की फिल्म बाहुबली टू शामिल है। और आपको बताएंगे इन तीनों फिल्मों का आज और अभी तक का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी आज बॉक्स ऑफिस पर बाजी और कौन बना आज का सबसे बड़ा सुपरस्टार और कौन सी फिल्म बनी 2023 के सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म। तो दोस्तों, यह सब जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर ले ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे सबसे पहले। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं सनी देओल की फिल्म गदर टू के बारे में। तो दोस्तों, आप सभी को पता है इस फिल्म में आपको सनी देओल के साथ अमीषा पटेल और उत्कर्ष शर्मा का काफ़ी अच्छा रोल देखने को मिला था। और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था अनिल शर्मा ने, जिसका बजट अस्सी करोड़ रुपये था। और इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर उम्मीद के मुताबिक काफ़ी कम स्क्रीनें मिली और तीन हज़ार पाँच सौ स्क्रीन पर रिलीज होने के बावजूद भी यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होते ही काफ़ी बड़ा धमाका किया और अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर चालीस करोड़ दस लाख से ज़्यादा की ओपनिंग की, जबकि अपने पहले हफ्ते इंडियन बॉक्स ऑफिस पर दो सौ चौरासी करोड़ का कारोबार किया और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर तीन सौ उनहत्तर करोड़ कमाने में कामयाब रही। और शुरुआती बीस दिनों तक आते आते इस फिल्म का कलेक्शन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर चार सौ चौहत्तर करोड़ का हो गया और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर छः सौ बाईस करोड़ कमाने में कामयाब रही। तो दोस्तों, आप बात करते हैं इस एपिसोड की दूसरी बड़ी फिल्म बाहुबली टू के बारे में। आपको बता दूं, एस एस राजामौली के द्वारा डायरेक्ट की गई यह फिल्म, जिसका बजट दो सौ पचास करोड़ रुपये था। और इस फिल्म में आपको प्रभास के साथ और भी कई सारे स्टार कास्ट देखने को मिला था। और इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर नौ हज़ार से भी ज़्यादा स्क्रीन पर रिलीज़ किया गया, जिस वजह से Baahubali two film box office पर रिलीज होते ही सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इकतालीस करोड़ का कलेक्शन किया। और शुरुआती बीस दिनों तक आते आते इस फिल्म का कलेक्शन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर चार सौ अड़तीस करोड़ का हो गया और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। तो दोस्तों, आप बात करते हैं इस एपिसोड की तीसरी बड़ी फिल्म जवान के बारे में। तो दोस्तों, आप सभी को पता है इस फिल्म में आपको शाहरुख खान के साथ नयनतारा और विजय सेतुपति देखने को मिला था। और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था एटली कुमार ने, जिसका बजट तीन सौ करोड़ रुपये था। और इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर आठ हज़ार से भी ज़्यादा स्क्रीन पर रिलीज़ किया गया और इतने ज़्यादा स्क्रीन पर रिलीज़ होने की वजह से जवान फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज़ होते ही सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए और अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर पचहत्तर करोड़ का कलेक्शन किया। और इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुआ आज उन्नीस दिन से ज़्यादा हो चुके हैं। तो यह फिल्म आज इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग पंद्रह करोड़ कमाती नजर आ रही है, जिसे जवान फिल्म का कलेक्शन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर पाँच सौ उनहत्तर करोड़ का हो जाएगा और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर एक हज़ार करोड़ का आंकड़े को टच कर लेगी। तो दोस्तों, आज के कलेक्शन के मामले में शाहरुख खान की फिल्म जवान ने मारी बॉक्स ऑफिस पर बाजी और शाहरुख खान बना आज का सबसे बड़ा सुपरस्टार।